हे गाइस देखो SEBI SEBI ने सर दो कंपनियों का गर्दन पकड़ने का कोशिश किया है। मतलब समझो, कहने का मतलब है कि सर SEBI इतना डीप इन्वेस्टिगेशन कर रहा है उन कंपनियों के बारे में, जिस तरीके से लग रहा है SEBI को कि भाई उस कंपनियों ने सच में कोई ना कोई गलत काम कर रखा है। अब देखिए सर जनरली दो चीज़ें होती है, एक कि भाई पकड़ा गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पकड़ा गया, जो भी मतलब समझ लो कि कुछ भी हुआ था पकड़ा गया। अब मान लेते हैं कि सर सामने वाला भी समझदार है, सामने वाला भी समझदार है, तो पकड़ा ही नहीं जा रहा है वो, तो सर फिर उसके लिए क्या किया जाता है कि कुछ ना कुछ स्पेशल, कुछ ना कुछ लगभग जो है स्पेशल कदम उठाए जाते हैं, उसके लिए सख्त कदम उठाए जाते हैं सर, ताकि जल्दी से जल्दी सब कुछ फाइंड आउट कर दिया जाए। तो सर SEBI पूरी तरीके से जांच करने की कोशिश कर रही है, लेकिन सर वो कंपनी पकड़ा नहीं जा रहा है। तो SEBI ने भी ठान लिया कि देखो भाई दो तरीके से जांच होती है, एक इंटरनली, एक एक्सटर्नली, ठीक है, एक अंदर से जांच होता है, एक बाहर से। बाहर से जितना भी देखो, ये मान लेते हैं ये कंपनी है, तो SEBI को जितना जांच करना था बाहर से कंपनी ने के बारे में, SEBI ने जांच कर लिया, कुछ नहीं पकड़ा गया। लेकिन SEBI को स्टिल लगता है कि भाई ये कंपनी सच में कुछ गलत कर रही है, तो SEBI ने बोला यार बाउंड्री तोड़ो और अंदर जाओ, अंदर जाके आप जांच करो, जब सब कुछ पता चल ही गया है खुल्लम खुल्ला, तो आप अंदर जाओ, अंदर जाके जांच करो। जैसे कि जैसे कि सर जो टॉप एग्जाम्पल आजकल के डेट में चल रहा है, ठीक है, केजरीवाल। तो केजरीवाल के बारे में अब देखिए लोग सोचेंगे कि भाई गवर्नमेंट, बहुत सारे लोग बीजेपी को टारगेट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बीजेपी को टारगेट नहीं कर रहे हैं, मोदी जी को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है कि भाई मोदी जी ने केजरीवाल को जेल में डाल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, फंसा दिया, फंसा दिया। भाई सिंपल सी बात है, जनता को जितना बेवकूफ़ बनाने बना लो, इतना ही फ़र्क है भाई। भाई ये जो आदमी दिख रहा है ये कोई दूध का धुला हुआ नहीं है, याद रखो ये दूध का धुला हुआ नहीं है, ये कानून को थोड़ा भी फॉलो नहीं करता है सर। थोड़ा बोला जाता है ना कि थोड़ा फॉलो कर लो भाई, क्या दिक्कत है, कानूनी तो है, सबके लिए इक्वल है। ये बोलता नहीं करूँगा, क्या कर लोगे तुम, कुछ कबाड़ लोगे, मतलब मतलब कानून के धज्जे उड़ाने वाला ये इंसान। और आज के डेट में जब ये पकड़ा गया तो फिर पब्लिक बोलती है, कुछ पब्लिक नहीं बोलती है, केवल कुछ लोग बोलते हैं कि भाई मोदी ने गलत किया, किसी ने कोई गलत नहीं किया भाई, देश के कानून पे भरोसा रहो, ठीक है। ये पिछली बार क्या बोला जाता था, अदानी को भर भर के पैसा दिया गया मोदी ने, सुप्रीम कोर्ट से आ गया कि भाई अदानी साफ सुथरा, फिर एक, एक और न्यूज़ आते हुए नजर आई ब्राइबरी से लेकर, वो भी क्लीन हो गया। तो सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सुप्रीम कोर्ट है हमारे पास, ठीक है, कोर्ट को डिसाइड करने दो। अब जैसे लोगों को लगता है कि सर ईडी ने यहाँ पर जो है इनको गिरफ्तार कर लिया, इनको गिरफ्तार कर लिया, इसमें मोदी का हाथ है। भाई मोदी का हाथ नहीं है, इसमें यही आदमी का हाथ है। आपको ये पता है कि ईडी ने कितने बार नोटिस भेजे थे केजरीवाल को? नौ बार सर, नौ बार रिक्वेस्ट किए थे, क्योंकि सीएम के पद पे हैं तो नौ बार इन्होंने ईडी ने रिक्वेस्ट किया। आप चाहो तो सर गूगल कीजिए, पता कीजिए, पता नहीं करोगे तो सर समझ रहे हो ना, फिर आ, आ, आप मतलब क्लियरिटी नहीं मिल पाएगी। ईडी ने कितने बार, तो ईडी ने सर नौ बार नोटिस भेजे कि भाई केजरीवाल भाई साहब आप आ जाइए ना कुछ घंटों के लिए, आपसे कुछ पूछताछ करना है, प्लीज़ कृपया करके आप आ जाइए। आपके पैर तो नहीं पकड़ सकता क्योंकि समझ रहे हो ना, सबका अपना इज्जत होता है, तो ईडी वाले ने पैर नहीं पकड़ा, बस उतना ही, बाकी जितना रिक्वेस्ट करना था कर लिया भाई।
ठीक है, नौ बार रिक्वेस्ट किया लेकिन भाई ये आदमी नहीं माना, ये आदमी जवाब ही नहीं दे रहा था, नहीं जाऊँगा नहीं जाऊँगा, ठीक है। अब भाई अब तुम ही बताओ, गवर्नमेंट किसी को कितने बार नोटिस भेज सकती है? एक बार, दो बार? क्या गवर्नमेंट को खेल समझ रखा है? फिर दबोच के लेके गया, भाई तू ज़्यादा हीरो बन रहा है, चल अब चल। तो बात समझ में आई ना सर, यही होता है सर यहाँ पर ज़्यादातर, ठीक है। तो जब लगा ईडी को लगा कि भाई कुछ तो गड़बड़ है, तो इन्होंने सर बाहर से जांच कर लिया, बाहर से जांच कर लिया, जांच करने के बाद कुछ गड़बड़ पाया तो इनको बोला जा रहा है कि भाई अब आ जाओ, नहीं समझ में आ रहा। केजरीवाल को नौ बार बुलाया गया, नहीं आया, तो फिर ईडी ने क्या किया, बाउंड्री तोड़ के अंदर चले गया कि चलो भाई अब पकड़ो इनको लेके जाओ। तो यही होता है, एक, एक इंटरनल होता है, एक एक्सटर्नल होता है। अब देखिए SEBI और आरबीआई दोनों के लिए सर कुछ ना कुछ मतलब ये है सर, दोनों के पास कोई कुछ पावर होते हैं, ठीक है, दोनों के पास कुछ कुछ पावर होते हैं करके। तो SEBI स्टॉक Market में किसी भी कंपनी को कोई गड़बड़ पाता है तो भाई ये मतलब अपने रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से उसको सुधार सकता है। लेकिन मान सकते हैं, ठीक है, शेयर्स से रिलेटेड नहीं, मान लेते हैं बिजनेस के अंदर किसी तरीके से गड़बड़ियाँ हो रही है सर, तो फिर आरबीआई को बीच में आना पड़ता है। अगर मान लेते हैं वो बिजनेस एनबीएफसी से रिलेटेड है तो सर वहाँ पर आना पड़ेगा, पैसे का लेन देन है तो सर लोगों की गुडविल का बात है, तो फिर वहाँ पर आरबीआई को बीच में आना पड़ता है। तो ये कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो SEBI ये सभी मतलब गवर्नमेंट आप समझो कि एक ही है करके, तो ये जो ये ये इनके हाथ से इनके हाथ में है, आरबीआई के हाथ में है करके, तो जो भी मतलब गलत पाया जाता है तो भाई जिस हिसाब से होता है वो चला जाए। तो ये एनबीएफसी कंपनी है, इस वजह से सर आरबीआई को यहाँ पर कुछ बोला गया, फिर आरबीआई ने पूरा इन्वेस्टिगेशन किया, क्या पाया गया नहीं पाया गया मैं आपको बता दूंगा। आइए मैं आपको बताता हूँ। पहला पहला जो कंपनी है सर आईआईएफएल फाइनेंस, इसके ऊपर SEBI ने, SEBI ने तो छोड़ो, आरबीआई ने फिर बोल दिया, आरबीआई के हाथ में वो केस चला जाता है, ठीक है। तो आरबीआई ने सर सीधा बोल दिया, बहुत सारी मतलब रिस्ट्रिक्शन लगाए हैं यहाँ पर। आरबीआई ने बोला है कि भाई देखो तुम्हारे तरफ से जो तो गोल्ड लोन दिया जाता था ना, वो गोल्ड लोन देना बंद करो। जिस तरीके से सर पेटीएम को बोल दिया गया ना कि भाई आप नए कस्टमर नहीं जोड़ सकते करके, है कि नहीं, बहुत सारे हाँ वो फिनटेक से रिलेटेड हो, फाइनेंस से रिलेटेड हो, नहीं दे सकते, पेटीएम वॉलेट था वो नहीं पैसे का लेन देन कर सकते, तो सर किस तरीके से पेटीएम का स्टॉक गिरता हुआ नजर आया, उसी तरीके से इनको भी नए कस्टमर जोड़ने से मना कर दिया, मतलब गोल्ड लोन आपको नहीं देना है सर, गोल्ड लोन आप नहीं दे सकते करके, ठीक है। फ्रेश लोन भी आप नहीं दे सकते, फ्रेश लोन अगर आप देना चाहते हो तो भाई वो भी आप नहीं दे सकते करके, ठीक है। क्यों क्यों ऐसा हुआ? तो बोला जा रहा है कि भाई जो आईआईएफएल फाइनेंस है ना सर, ये जो गोल्ड लोन वगैरह देता है ना सर, इसमें पब्लिक को धोखा दिया जाता है। पब्लिक को धोखा दिया जाता है मतलब सर कुछ कंप्लेंट्स आई हैं। कंप्लेंट्स क्या आई है, धोखा दिया जाता है कि भाई देखो इसमें क्या होता है कि भाई मान लेते हैं कि आ, देखो गोल्ड तो मेरे मेरे पास है नहीं और गोल्ड के बारे में मुझे कुछ खास जानकारी नहीं है कि ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ। मान लेते हैं कि गोल्ड का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि सर वो हज़ार रुपये का, ठीक है, आपने कोई गोल्ड लाया, उस गोल्ड का प्राइस मान लेते हैं, एक गोल्ड का ये मान लेते हैं ये चेन है सर, ये चेन है, ठीक है, ये चेन है, गोल्ड का चेन है ये, अभी हज़ार रुपये का सर एग्जाम्पल मान लीजिए, ठीक है, छोटा आदमी नहीं पता है, ठीक है, तो वो क्या बोलेगी जो सामने वाला जो आईआईएफएल बोलेगी, देखिए सर आपका गोल्ड का जो वैल्यू है ना ये आपका छः सौ रुपये का ही दिख रहा, हाँ ऐसा है। मतलब क्या होता था, वेट, वेट मतलब सर जब आप उसको वेट करते थे ना, जो आपका जो चेन है जब उसको वेट वेट करते थे ना, जब वहाँ पे एक छोटा मशीन होता वेट करते थे, तो वो लोग आपको जानबूझ के कम बताते थे।
ताकि कस्टमर को ठग लिया जाए सर। मतलब अगर आप देखोगे ना तो सर एक, एक मूवी देखोगे अनिल कपूर का आया था, ठीक है ना, तो उसमें एक दिन का पीएम बनने का मौका दिया जाता है सर। तो क्या होता है कि जो तराजू होता है, तराजू के नीचे चंबुक लगा दिया जाता है सर। क्यों? क्योंकि वेट ज़्यादा हो जाए, लोगों को ठग दिया है। उसी तरीके से सर इनको जो है गोल्ड के वेट में, ठीक है, और ट्रांसपेरेंसी में, और ज़्यादातर जो चीज़ें है ना सर, इन लोगों ने फिर कैश में लेना देना कर दिया। तो ये तो भाई टोटली गलत है, ये तो टोटली गलत है, कैश में नहीं करना है। तो कैश में अगर ये ज़्यादातर काम कैश में करने लगे तो इससे हुआ क्या कि स्टॉक का प्राइस ऊपर नहीं जाएगा, पब्लिक को प्रॉफिट नहीं मिलेगा, केवल कुछ लोगों को प्रॉफिट मिलेगा जो साइड से पैसा खाएंगे। बात समझ में आए? इस वजह से सर इनको बोला गया, और इसी वजह से इनके स्टॉक देख लीजिए किस तरीके से धड़ाक से गिरते हुए नजर आ रहा है। और इसी वजह से इस क्या बोला है आरबीआई ने इनको कि भाई मैं तुम्हारा जो है स्पेशल ऑडिट करवाऊंगा, स्पेशल ऑडिट एकदम साइड से, जितने भी ऑडिटर रहेंगे आरबीआई के द्वारा रहेंगे, जितने भी, मैं पूरी खबर आपको दिखाऊंगा, पहले आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है। जितने भी ऑडिटर रहेंगे आरबीआई के द्वारा रहेंगे, वो सभी लोग उनकी टीम रहेगी, एक ही बार सब लोग जाँच करेंगे करके एकदम सारी चीज़ें जो पहली है करके। और जैसे ही खबर आई कि स्पेशल ऑडिट हो गई तो सब स्टॉक का प्राइस देख लीजिए गिरता हुआ नजर आ गया यहाँ पर, ठीक है। आरबीआई यहाँ पर देख सकते हो टू स्टार्ट स्पेशल ऑडिट, यहाँ पर देख सकते हो आईआईएफएल और जेएम फाइनेंशियल के लिए सर। तो यहाँ पर बात आ जाती है सर जेएम, तो जेएम से रिलेटेड जो आती है ना सर, तो इसके भी स्टॉक्स में एकदम धड़ाधड़ गिरावट देखने को मिली है सर, एकदम धड़ाधड़ गिरावट देखने को मिली है सर। ये कंपनी 2006 से काम कर रही है, 2006 से काम कर रही है और आज तक सर कंपनी प्रॉफिट नहीं कर पाई, शेयर का प्राइस ऊपर गया ही नहीं। तो जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं, शेयर होल्डर हैं सर, वो तो फंस गए ना यहाँ पर, फंस गए नहीं फंस गए सर। तो इनको क्या बोला गया है आरबीआई की तरफ से, इनको क्या बोला गया है कि देखिए भाई साहब, आप जो शेयर्स और डिबेंचर के अगेंस्ट में लोन बांटते थे ना लोगों को, बंद कर दो, वो धंधा बंद कर दो, ठीक है, अब तुम नहीं दे सकते। उसके साथ साथ सर जो आईपीओ होता है ना, उसके लिए भी जब आप लोन या पैसे किसी तरीके से हेल्प करते थे ना, वहाँ से भी इनकम कमाते थे ना, तो वो धंधा भी तुम बंद कर दो भाई। क्यों? क्योंकि भाई तुम्हारे अंदर कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तुम्हारे अंदर कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है और तुम अंदर से कुछ गड़बड़ हो या खोखला टाइप के दिख रहे हो। इस वजह से इन दोनों कंपनियों को सर स्पेशल जांच करने के लिए जो है बोला गया आरबीआई की तरफ से, स्पेशल ऑडिट सर, ठीक है। और इसी के कारण सर होगा क्या कि लगभग इसके दोनों के स्टॉक्स प्राइस मतलब जो धड़ा धड़ धड़ा धड़ गिरते जा रहे करके। तो मैं इतना ही बोलूँगा कि गवर्नमेंट को अपना काम करने देते हैं, हम थोड़ा दूर रहते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि सर ये उतनी भी बड़ी कंपनी नहीं है जितना हम सोच रहे हैं। ऐसी भी नहीं है कि अदानी जैसी कंपनी है चलो संभाल लेगी अपने आप को, नहीं, पॉसिबल नहीं है सर उतना ज़्यादा। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही है, ठीक है, देख सकते हो। आईआईएफएल का शेयर गिरा ट्यूसडे को, फिर उसके साथ साथ जेएम फाइनेंस का स्टॉक गिरता हुआ नजर आया। क्यों गिरता हुआ नजर आया? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये भी बोला कि भाई यहाँ पर लगभग जो है स्पेशल ऑडिट कंडक्ट किया जाएगा दोनों के लिए, ठीक है, दोनों कंपनियों के लिए। जहां पर इन्होंने बोला कि भाई डेट भी दे रहा हूं यहां पर एट अप्रैल, ठीक है, submit the bid is eight April आपको बताया जा रहा है, काम हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर भाई गवर्नमेंट है कुछ कर सकती है, ठीक है ना। उसके साथ साथ क्यों तो बोला जा रहा है कि भाई सुपरवाइजरी कंसर्न रखा जा रहा था इन तक गोल्ड लोन पोर्टफोलियो बताया जा रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बोला ना गोल्ड लोन जो पोर्टफोलियो वगैरह बताया जा रहा था उसमें सर किसी न किसी तरीके से इनको गड़बड़ पाई जा रही थी। तो पहली चीज़ तो सर इनके मतलब ब्रांड इमेज पे भी काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब क्या बोलते हैं कि सर इफेक्ट होगा। मतलब याद रखिए, अगर कोई कंपनी है सौ रुपये का, ये सौ रुपये की कंपनी है सर, अभी ये कंपनी को अगर बेचा जाता है तो कितने रुपए में बेचा जाता है सर? दो सौ रुपये में बेचा जाता है या तीन सौ रुपये में बेचा जाता है, ठीक है, ऐसा होता है। लोग बोलेंगे सर सौ रुपये की कंपनी आप दो सौ रुपये में बेचा जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है सर, होता है। जो ये टू हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा ले रहे हैं या थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो एक्स्ट्रा लिया जाएगा ना सर, जो भी लिया जाएगा वो सर ब्रांड का होता है, याद रखिएगा, गुडविल का होता है सर उनका। तो उसी तरीके से इनका तो गुडविल रहा नहीं सर, ऊपर से और इंसल्ट हो जाता है तो कस्टमर का जो ट्रस्ट होता है वो चला जाता है, कस्टमर अब आते नहीं है सर यहाँ पर, ठीक है, कस्टमर का जो ट्रस्ट चला जाएगा, ब्रांड चला जाएगा, तो कस्टमर दोबारा आएंगे नहीं है सर, तो उसको मतलब हो सकता है ब्रांड को चेंज करना पड़ेगा। नहीं तो सर गोल्ड लोन में क्या होगा, अरे कहाँ जा रहे हो, वहाँ जा रहे हो, नहीं नहीं नहीं, जैसे येस बैंक, येस बैंक तो कितना भी बड़ा था सर, कितनी मतलब बैंक, बैंक को सुधारने की कोशिश की गई, लेकिन सर येस बैंक क्या ऊपर आज तक चढ़ा नहीं चढ़ा, क्योंकि जो लोग पब्लिक को धोखा देते हैं सर वो वापस ऊपर नहीं आ पाता, क्योंकि जनता जनार्दन ही भगवान होती है, इस वजह से। तो इस वजह से सर इसके ऊपर भी काफ़ी बड़ा इफेक्ट आने वाला है। और लॉन्ग टर्म में लगता है आईआईएफएल का शेयर में मतलब जो है कि अगर कुछ गड़बड़ पाया गया तो समझ लो कि फिर लोग नहीं जाएंगे। अगर हाँ आरबीआई ने पूरा क्लीन चिट दे दिया कि हाँ भाई कोई दिक्कत नहीं था, ये एक टेम्प्रेरी प्रॉब्लम था, हमारा काम है आरबीआई गवर्नमेंट कि भाई हमारा काम है देखभाल करना, इस वजह से हमने किया करके आरबीआई ने क्लीन चिट दे दिया जिस तरीके से सर अदानी को दिया गया था, तो फिर कोई टेंशन नहीं है। लेकिन अगर कुछ पकड़े गए तो गए काम से सर। तो ये दो ऐसे स्टॉक हैं जिनसे मैं आपको बोलूँगा कि भाई थोड़ा दूरी बनाए रखना चाहिए। कल के डेट में कोई भी पॉजिटिव खबर आएगी तो स्टॉक 20% भागता हुआ नजर आ सकता है, याद रखिए। कोई भी छोटी सी पॉजिटिव खबर ये स्टॉक को 20% ऊपर लेके जा सकता है सर्किट, सर्किट में। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी अच्छी है, हमें ये फ्लक्चुएशन से थोड़ा दूर रहना चाहिए, मेरा मानना। बाकी आप देख सकते हो।